जय हिंद साथियों, मैं अनिल कुमार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपको क्लास में जो टेस्ट हुई है 20 जुलाई 2021 को, ठीक है ना, इस संदर्भ में आज हम लोग इस वीडियो में क्या करेंगे कि चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों का एनालिसिस करेंगे। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और आप लोगों को जहाँ भी समस्या हो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। तो चलिए दोस्तों इसे शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या कर रहा है, गौर से सुनेंगे। महापंडित और त्रिपिटकाचार्य की उपाधि डॉट डॉट को दिया गया है। तो देखिए महापंडित और त्रिपिटकाचार्य की उपाधि जो है वो आपको राहुल सांकृत्यायन को दिया गया है, ठीक है ना। तो इन्होंने दो पुस्तक लिखा था, ठीक है ना, एक जो है आपको घुमक्कड़ स्वामी और एक जो लिखे थे घुमक्कड़ शास्त्र। तो कभी कभी आपसे प्रश्न कर लिया जाएगा कि घुमक्कड़ स्वामी और घुमक्कड़ शास्त्र नामक पुस्तक के लेखक कौन है, तो आप कहेंगे राहुल सांकृत्यायन। और राहुल सांकृत्यायन को महापंडित और त्रिपिटकाचार्य की उपाधि से भी सम्मानित किया गया है। तो एक का सही आंसर हो जाएगा आपको राहुल सांकृत्यायन। चलिए दो नंबर प्रश्न में क्या करा है, अकबरनामा और आईन अकबरी के लेखक डॉट डॉट है। तो देखिए अकबरनामा और आईन अकबरी के जो लेखक है वो आपको अबुल फजल है, ठीक है ना। तीन चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना है। अकबरनामा को तीन खंडों में बांटा गया है, जबकि आईन अकबरी को पांच भागों में क्या किया गया है, बांटा गया है, ठीक है ना। तो कभी कभी यहाँ से क्या होता है कि आपको इसके अंग्रेजी अनुवादक भी पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए अकबरनामा के जो अंग्रेजी अनुवादक थे, ठीक है ना, वो आपको श्रीमती हेनरी बेवरिज थे, जबकि आईन अकबरी के जो अंग्रेजी अनुवादक थे वो आपको ब्लाचमैन और जेरेट थे, ठीक है ना। तो दो का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको अबुल फजल, ठीक है ना, जो अकबर के दरबार के शाही इतिहासकार थे। चलिए तीन नंबर में क्या कर रहा है, तुजुक ए बाबरी बाबर की आत्मकथा है, जबकि जहांगीर की आत्मकथा डॉट डॉट है। तो देखिए जहांगीर की जो आत्मकथा है वो आपको तुजुक ए जहांगीरी है। तो देखिए दो मुगल बादशाह हुए, एक बाबर और एक जो हुए वो आपको जहांगीर, जिन्होंने क्या किया था कि अपना आत्मकथा स्वयं लिखा था। तो ये जो तुजुक ए बाबरी है यह आपको बाबरनामा का क्या है, फारसी अनुवाद है। किसका अनुवाद है, बाबरनामा का फारसी अनुवाद है। तो कभी कभी प्रश्न आपसे कर लिया जाएगा कि बाबरनामा जो था वो आपको किस भाषा में लिखा गया था। तो देखिए बाबरनामा जो है वो आपको तुर्की भाषा में लिखा गया था, जबकि इसी का पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में क्या हुआ था कि अब्दुल रहीम खान खाना के द्वारा क्या हुआ था कि फारसी अनुवाद किया गया था, ठीक है ना, जो आपको तुजुक ए बाबरी के नाम से क्या हुआ, मतलब कि प्रसिद्ध हुआ, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है। मतलब यह हो गया कि तुजुक ए बाबरी जो है बाबरनामा का फारसी अनुवाद है और तुजुक ए बाबरी जो है बाबर की क्या है, आत्मकथा है, ठीक है ना। जबकि जहांगीर की जो आत्मकथा है वो आपको तुजुक ए जहांगीरी है। तो तीन का सही आंसर हो जाएगा तुजुक ए जहांगीरी। चलिए चार में क्या करा है, मुगल बादशाह अकबर का शासनकाल डॉट डॉट ईस्वी से डॉट डॉट ईस्वी है। तो देखिए मुगल बादशाह अकबर का शासनकाल जो है वो आपको पंद्रह सौ छप्पन से सोलह पाँच है, ठीक है ना। और अकबर को क्या होता है कि मुगल वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। तो इन चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है। तो देखिए मुगल वंश के कम से कम छह प्रमुख शासक हुए जिसका शासनकाल आपको जानना जरूरी है। तो सबसे पहले बाबर, तो देखिए बाबर का शासनकाल 1526 से 1530, बाबर के बाद हुमायूं, इसका शासनकाल 1530 से 1540, फिर 1555 से 1556, अर्थात यह दो टर्मों में क्या किया था, शासन किया था। पहले टर्म में 1530 से 1540 और दूसरे टर्म में 1555 से 1556। फिर है आपको अकबर, अकबर का शासनकाल 1556 से 1605। फिर है आपको जहांगीर, जहांगीर का शासनकाल 1605 से 1627। Shahjahan, इसका शासनकाल 1627 से सोलह फिर है आपको औरंगजेब, औरंगजेब का शासनकाल सोलह से 1707। तो इन चीज़ों को भी आपको अच्छे से याद रखना है। तो चार का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको पंद्रह से 1605 होगा। चलिए पाँच में क्या करें, आईन अकबरी का अंग्रेजी अनुवाद डॉट डॉट द्वारा तथा अकबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद डॉट डॉट द्वारा किया गया था। तो देखिए आईन ए अकबरी का अंग्रेजी अनुवाद जो है, ठीक है ना, ध्यान से सुनिएगा, वह आपको किसके द्वारा किया गया था, तो ब्लाचमैन और जेरेड के द्वारा। जबकि अकबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद जो किया गया था श्रीमती हेनरी बेवरिज के द्वारा, जो कि अभी थोड़ा देर पहले प्रीवियस में बताया, ठीक है ना। और आप लोगों को कहीं भी किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है ना। और आप लोगों को क्लास का ये जो एनालिसिस है कैसा लग रहा है, ठीक है ना, वो आप लोग अपना फीडबैक जरूर देंगे। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना, ठीक है ना, 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को डॉट डॉट द्वारा किया गया था। तो देखिए एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है ना, वो आपको सर विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। तो छह का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको सर विलियम जोन्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल है इसकी स्थापना का उद्देश्य क्या था, तो भारत में जो प्राच्य अध्ययन है उसको क्या करना, बढ़ावा देना, ठीक है ना। तो छह का सही आंसर हो जाएगा विलियम जोन्स। चलिए सात में क्या करा है, मुगल काल में सर्वोत्तम फसल को डॉट डॉट कहा जाता था। तो देखिए मुगल काल में सर्वोत्तम फसल को, ठीक है ना, जिन्स ए कामिल कहा जाता था। क्या कहा जाता था, जिन्स ए कामिल। तो इन चीज़ों को अच्छा से याद रखना है। तो सात का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको जिन्स ए कामिल हो जाएगा। चलिए आठ में, अकबर ने टोडरमल को दीवान ए अशरफ यानी कि भूमि विभाग का अध्यक्ष डॉट डॉट ईस्वी में नियुक्त किया था। तो देखिए अकबर ने टोडरमल को दीवान ए अशरफ पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में नियुक्त किया था, ठीक है ना। तो यहाँ से कभी कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि दीवान ए अशरफ का अर्थ क्या होता है, तो भूमि विभाग का अध्यक्ष टोडरमल कौन था, तो वह आपको अकबर का वित्त मंत्री था। तो इन चीज़ों को आपको अच्छा से क्या करना है, याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं नौ नंबर प्रश्न की, क्या करा है, आईन अकबरी के अनुसार भूमि को चार वर्गों में विभक्त किया गया था, इनमें सर्वाधिक उपजाऊ भूमि डॉट डॉट थी। तो देखिए आईन अकबरी के अनुसार भूमि को चार वर्गों में बांटा गया था, जिसमें सबसे उपजाऊ भूमि जो थी वो आपको पोलज थी, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा नौ का, वो आपको पोलज हो जाएगा, ठीक है ना। पोलज के अलावा आपको प्रतिभूमि था, प्रति के अलावा आपको छच्छर भूमि था, छच्छर के अलावा आपको बंजर भूमि था, ठीक है ना। तो आईन अकबरी में भूमि के चार प्रकार का वर्णन किया गया। एक आपको पोलस जो सर्वाधिक उपजाऊ भूमि होती थी, एक परती है, एक छच्छर है और एक बंजर है। तो इसमें जो सबसे निम्न किस्म की भूमि थी वो आपको बंजर थी, ठीक है ना। तो नौ का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको पोलस हो जाएगा। चलिए दस में क्या करा है, शेर शाह सूरी डॉट डॉट कार्य के लिए इतिहास में याद किए जाते थे। देखिए शेर शाह सूरी जो है वो आपको भूमि सुधार के लिए क्या होता है कि आपको इतिहास में सबसे ज़्यादा क्या होता है कि आपको याद किए जाते हैं। तो दस का सही आंसर हो जाएगा भूमि सुधार, ठीक है ना। चलिए ग्यारह में मुगल काल में सर्वाधिक चलने वाले सोने के सिक्के को डॉट डॉट कहा जाता था। तो देखिए मुगल काल में सर्वाधिक चलने वाले सोने के सिक्के को इलाही कहा जाता था। क्या कहा जाता था? इलाही कहा जाता था। तो ग्यारह का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा, इलाही। चलिए बारह में दिल्ली से दौलताबाद डॉट डॉट शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित की। तो देखिए दिल्ली से दौलताबाद क्या हुआ था कि राजधानी को जो परिवर्तित किया था वो आपको मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था, ठीक है ना। तो यहाँ से एक चीज़ को याद रखिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक का शासनकाल जो कि आपको तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन है और ये तुगलक वंश के एक प्रमुख शासक थे। तो इन चीज़ों को भी आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए तेरह में क्या करा है, यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल कुतुब मीनार का निर्माण कार्य डॉट डॉट ने आरंभ कराया था। तो देखिए तो यूनेस्को के करा कि विश्व धरोहर सूची में शामिल। तो सबसे पहले जान लीजिए कि ये जो कुतुब मीनार है यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में उन्नीस सौ तिरानवे में क्या हुआ था, शामिल हुआ था। और इसका निर्माण कार्य जो शुरू करवाया था वो आपको कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था, शुरू करवाया था, ठीक है ना। तो तेरह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है ना। फिर यहाँ से एक प्रश्न आएगा कि ये जो कुतुब मीनार है इसका पुनर्निर्माण किसने कराया था, तो यह आपको इल्तुतमिश ने कराया था, जबकि इसका मरम्मत कार्य जो था बाद के दिनों में फिरोज शाह तुगलक के द्वारा भी कराया गया था, ठीक है ना। तो यहाँ से जो आपका तेरह नंबर प्रश्न है इसका जो सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, वो हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। चलिए चौदह में क्या कराया है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम डॉट डॉट मुगल सम्राट ने किया था। तो देखिए तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम अकबर ने किया था। कौन किया था? अकबर ने किया था। जबकि तंबाकू पर प्रतिबंध लगाने की बात होगी तो वो आपको जहांगीर ने लगाया था, ठीक है ना। तो ये जो चौदह नंबर प्रश्न है इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपको क्या, तो अकबर, ठीक है ना। और अकबर ने हुक्के के रूप में सबसे पहले तंबाकू का प्रयोग किया था। चलिए पंद्रह में क्या करा है, डॉट डॉट मुगल शासक का काल मुगलकालीन स्थापत्य कला का स्वर्ण काल माना जाता है। तो देखिए ये जो Shahjahan है तो Shahjahan के काल को मुगल स्थापत्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, जबकि जहांगीर के शासन काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो इन चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है। तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा स्थापत्य कला। चलिए सोलह में हल्दी घाटी का युद्ध डॉट डॉट को अकबर और डॉट डॉट के साथ हुआ था। तो देखिए हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपको 18 जून 1576, ठीक है ना। अकबर और किसके बीच, तो मतलब महाराणा प्रताप के बीच, ठीक है ना। तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा आपको 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर।
और अकबर और क्या महाराणा प्रताप के बीच। तो इन चीज़ों का आपको देख लेना है। चलिए सत्रह में क्या कराया है, फतेहपुर सिकरी में इबादत खाने का निर्माण सन डॉट डॉट को कराया गया था। तो देखिए फतेहपुर सिकरी में इबादत खाने का निर्माण जो था, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना, वह आपको यानी कि अकबर के द्वारा पंद्रह सौ पचहत्तर में कराया गया था। तो सत्रह का सही आंसर पंद्रह सौ पचहत्तर हो जाएगा। चलिए अठारह में क्या कराया है, सोलह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा के युद्ध में बाबर ने डॉट डॉट को पराजित किया था। तो देखिए 16 मार्च 1527 को खानवा के युद्ध में बाबर ने क्या किया था कि आपको मतलब ये जो राणा सांगा है उसको क्या किया था, पराजित किया था, ठीक है ना। तो ये जो 18 नंबर प्रश्न है इसका सही आंसर हो जाएगा राणा सांगा। चलिए 19 में क्या करा है, बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में डॉट डॉट को मतलब कि पराजित किया था, ठीक है ना, इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। तो इन चीज़ों को आपको क्या करना है कि बढ़िया से देख लेना है और जहां भी दिक्कत होगी आप लोग क्या करेंगे कि कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है ना। चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए क्या करा है बीस में, ताजमहल का निर्माण सन डॉट डॉट को आरंभ हुआ और सन डॉट डॉट को बनकर क्या हुआ था, तैयार हुआ था। देखिए तो ताजमहल का निर्माण जो है वो आपको 1632 में आरंभ हुआ और 1648 में बनकर क्या हुआ था, तैयार हुआ था। तो ये जो ताजमहल है इसको पत्नी के प्रति समर्पित प्रेम का अमर प्रतीक क्या होता है कि इमारत माना जाता है, ठीक है ना। और इसका निर्माण Shahjahan ने क्या किया था कि अर्जुमंद बानो बेगम यानी कि मुमताज के याद में कराया था, ठीक है ना। तो ये जो 20 नंबर प्रश्न है इसका सही आंसर हो जाएगा 1632 आरंभ और 1648 में बनकर तैयार हुआ था, ठीक है ना। चलिए 21 में हीनयान, महायान, वज्रयान, थेरवादी और महासंघिक का संबंध किस धर्म से है? तो ये आपको बौद्ध धर्म से। और एक चीज़ याद रखिएगा कि बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे वो आपको कौन थे, तो वो आपको गौतम बुद्ध थे, ठीक है ना। और गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को आपको बढ़िया से देख लेना है। चलिए बाईस में क्या करें, सांची के स्तूप पर लिखी गई पुस्तक भिलसा टोप्स के लेखक डॉट डॉट है। तो देखिए सांची के स्तूप पर लिखी गई पुस्तक भिलसा टोप्स के जो लेखक है, ठीक है ना, ध्यान से सुनिएगा, वह आपको अलेक्जेंडर कनिंघम है, ठीक है ना। यानी कि भिलसा टोप्स के लेखक कौन है, अलेक्जेंडर कनिंघम है, ठीक है ना। और ये जो भिलसा टोप्स नामक पुस्तक है ये आपको अठारह सौ चौवन में क्या हुआ था, प्रकाशित हुआ था। इसके अलावे सांची के स्तूप पर लिखी गई एक और पुस्तक है जिसका नाम है द मोन्यूमेंट्स ऑफ सांची, ठीक है ना, जिसके लेखक जो है वो आपको अल्फ्रेड फुसे और आपको जॉन मार्शल थे, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको अच्छा से देख लेना है। तो 22 का सही आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर कनिंघम। चलिए 23 में क्या कर रहा है, चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन डॉट डॉट ने डॉट डॉट में करवाया था। तो देखिए चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कनिष्क ने कुंडलवन में करवाया था, ठीक है ना। तो तेईस का सही आंसर हो जाएगा यानी कि आपको कनिष्क ने कुंडलवन, ठीक है ना। चलिए तो तेईस का सही आंसर एक बार और मिलान कर लेंगे, क्या हो जाएगा, तो कनिष्क कुंडलवन, ठीक है ना। चलिए चौबीस में प्रथम जैन संगति का आयोजन पाटलिपुत्र में, देखिए क्या कह रहा है कि प्रथम जैन संगति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था, ठीक है ना।
डॉट डॉट के शासनकाल में हुई थी। तो देखिए तो यह आपको प्रथम जनसंगति जो है वो आपको चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुई थी। इस संगति की अध्यक्षता जो था वो आपको स्थूलभद्र ने किया था, ठीक है ना। तो 24 का सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है ना, शासनकाल, और आपको अध्यक्षता पूछेगा तो हो जाएगा आपको स्थूलभद्र, ठीक है ना। चलिए 25 में क्या करा है, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत डॉट डॉट जोड़ा था। तो देखिए महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में जो नया सिद्धांत जोड़ा था वह था आपको ब्रह्मचर्य। क्या था? ब्रह्मचर्य। तो देखिए तो इससे पहले क्या था कि पार्श्वनाथ के द्वारा जो सिद्धांत दिए गए थे उसमें आपको सत्य था, अहिंसा था, अस्तेय था, अपरिग्रह था, लेकिन इसमें एक नया सिद्धांत जो था आपको महावीर स्वामी ने जोड़ा, वह सिद्धांत था आपको ब्रह्मचर्य, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा पच्चीस का वो हो जाएगा ब्रह्मचर्य। चलिए छब्बीस में क्या करें, सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद डॉट डॉट द्वारा किया गया था। तो देखिए तो सबसे पहले भगवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद जो है ध्यान से सुनेंगे वो आपको चार्ल्स विल्किंस के द्वारा सत्रह सौ पचासी में किया गया था। और एक चीज़ याद रखिएगा कि ये जो श्रीमद् भगवत गीता है, ठीक है ना, यह महाभारत का सर्वाधिक शिक्षाप्रद भाग है। तो आप लोगों को कहीं भी किसी प्रकार की समस्या अगर होती है इस टॉपिक में तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है ना। तो ये जो छब्बीस नंबर प्रश्न है इसका सही आंसर हो जाएगा चार्ल्स विल्किंस, ठीक है ना। और चार्ल्स विल्किंस ने अंग्रेजी अनुवाद कब किया था? तो सत्रह सौ पचासी में। चलिए सत्ताईस में महाभारत का युद्ध डॉट डॉट में हुआ था, जगह कुरुक्षेत्र, और महाभारत का युद्ध अठारह दिनों तक चला था। चलिए अट्ठाईस में क्या करा है, धृतराष्ट्र की पत्नी का नाम डॉट डॉट था। तो देखिए धृतराष्ट्र की पत्नी का नाम जो था ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना, वो आपको गांधारी था, ठीक है ना। तो अट्ठाईस का सही आंसर गांधारी हो जाएगा। चलिए उनतीस में क्या करा, महाभारत के आदि पर्व के डॉट डॉट अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है। तो देखिए महाभारत के आदि पर्व के एक सौ दो अध्याय में भीष्म द्वारा क्या है कि आपको आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है, ठीक है ना। तो इस चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है, ठीक है ना। आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में, तो एक सौ दो अध्याय में, ठीक है ना। चलिए तीस में डॉट डॉट पुराण गुप्त शासकों की जानकारी का प्रमुख स्रोत है। तो देखिए ये जो वायु पुराण है, ठीक है ना, ये आपको गुप्त शासकों की जानकारी का क्या है, प्रमुख स्रोत है। तो तीस का सही आंसर हो जाएगा आपको वायु पुराण, ठीक है ना। चलिए इकतीस में क्या करा है, अभिलेखों का अध्ययन डॉट डॉट कहलाता है। तो देखिए अभिलेखों का अध्ययन जो है वो आपको इपिग्राफी कहलाता है, यानी कि अभिलेखा शास्त्र कहलाता है, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आपको अच्छे से याद रखना है। तो इकतीस का सही आंसर हो जाएगा इपिग्राफी। चलिए बत्तीस में प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ लेख से, ठीक है ना, यानी क्या कर रहा है कि प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ अभिलेख से प्राचीन काल के डॉट डॉट महान शासक की जानकारी प्राप्त होती है। तो बत्तीस का ये जो सही आंसर होगा वो आपको हो जाएगा समुद्रगुप्त, क्योंकि समुद्रगुप्त के जो प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ लेख है उसी से हमें समुद्रगुप्त के दिग्विजयों के बारे में जानकारी मिलती है। तो बत्तीस का सही आंसर समुद्रगुप्त। चलिए तैंतीस में भारतीय इतिहास का डॉट डॉट काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। तो देखिए भारतीय इतिहास का, ठीक है ना, ये जो गुप्त काल है इसको क्या कहा जाता है कि भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है, ठीक है ना। तो देखिए गुप्त काल में क्या हुआ था कि कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में खूब ज़्यादा विकास हुआ था, इसीलिए गुप्त काल को क्या कहा जाता है, तो भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल। तो तैंतीस का सही आंसर हो जाएगा गुप्त काल, ठीक है ना। चलिए चौंतीस में फूट डालकर विजय प्राप्त करने का करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया था? अजात शत्रु ने किया था, ठीक है ना। तो इस चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना है कि फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया था, तो वो आपको अजात शत्रु। और अजात शत्रु का जो संबंध है वो आपको हर्यक वंश से, ठीक है ना। और यह आपको बिंबिसार का क्या था, बेटा था, ठीक है। चलिए पैंतीस में सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? तो ये आपको लोथल था, जो आपको भोगवा नदी के किनारे क्या था कि अवस्थित था, ठीक है ना। और ये जो लोथल है, ध्यान से सुनिएगा, ये आपको गुजरात में, ठीक है ना। तो पैंतीस का सही आंसर लोथल हो जाएगा। चलिए छत्तीस में भारतीय पुरातत्व का पिता डॉट डॉट को कहा जाता है। तो देखिए भारतीय पुरातत्व का पिता जो है वो आपको अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। तो इस चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है। चलिए सत्ताईस में सिंधु सभ्यता का डॉट डॉट स्थल मृतकों का टीला के रूप में विख्यात है। तो देखिए तो सिंधु सभ्यता का ये जो मोहनजोदड़ो स्थल है, ठीक है ना, ये आपको मृतकों के टीला के रूप में विख्यात है। तो सैंतीस का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा, तो यह आपको मोहनजोदड़ो हो जाएगा। चलिए अड़तीस में राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष डॉट डॉट वर्ष में मिला था। तो देखिए राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष उन्नीस सौ बाईस मिला था। मोहनजोदड़ो जो है वो आपको सिंधु नदी के किनारे अवस्थित है, ठीक है ना। और ये जो मोहनजोदड़ो है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना, इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है मृतकों का टीला। तो इन चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए उनचालीस में क्या करा है, भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना डॉट डॉट में हुई थी। तो देखिए भारत में पुरातत्व विभाग की जो स्थापना हुई थी वो आपको अठारह सौ इकसठ में हुई थी। और इस पुरातत्व विभाग के प्रथम डायरेक्टर जो थे वो आपको कौन थे, तो अलेक्जेंडर कनिंघम थे। और पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ इकसठ में, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का आपको अच्छे से देख लेना है। चलिए चालीस में हड़प्पा सभ्यता के लोगों को डॉट डॉट धातु का ज्ञान नहीं था। तो देखिए हड़प्पा सभ्यता के लोगों को क्या था कि आपको लोहा धातु का ज्ञान नहीं था, जबकि हड़प्पा सभ्यता जो है वो आपको कांस्य युग की सभ्यता और मनुष्य के द्वारा प्रयोग किया गया जो पहला धातु है, ठीक है ना, वो आपको कौन है, तो मनुष्य के द्वारा प्रयोग किया गया पहला धातु जो है वह आपको तांबा है, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके अच्छे से लिख लेना है। जहाँ भी दिक्कत होगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास को यहीं पे विराम देते हैं, फिर मिलते हैं आपसे एक बेहतर क्लास के साथ कल। जब तक के आप सबों से सुविधा, take care all of you.